युग बदल गया, जमाना भी बदल गया, नहीं बदली तो आदिवासियों की सदियों पुरानी दीरिवाज और परमपरा ऐसा ही कुछ धमतरी के वनान्चल इलाके में रहने वाले आदिवासी गोड समाज में मृतिव्यक्ति के मट पर उसके पसंदीदा वस्त्मों की आकृती बनाने की अनोखी परमपरा जो की सदियों से चली आ रही है यह परमपरा अब भी आदिवासी बरकरार रखे हुए है इन आदिवासियों की परमपरा को दिगर समाज वाले भी अब धीरे धीरे अपनाने लगे है जैसे भी नौप्रतिक चिन मानते हुए मट का निर्मार कराते हैं और जैसे अकार प्रकार देने का हुआ जैसे मोटर जाडी बगेरा बगेरा तो कहीं वो च्छालक रहते हैं या कुछ अपलब उससे संबंदित गाडियों या इसे प्रकार से कोई जीव जनतु या जैसे भी तो उस अधार पे ब्रतिक चिन्न का का प्रकार को बनाते हैं यह तो अब हम लोग नहीं जानते लेकिन अब वो देखा सुनी और उसको चलो है आई परिवार बठे या समाज ब गिंगो देशuk लेडिवार हुजरण के बाते हैं तो उस प्रकार से बनाया जाता है तो में हमारा जो समाज है यह मतुत पुरातन संस्कृति को मनने वाला स्वामाज है क्योंकि यह जो है रूड़ी के उपर चलते आ रहा है दादक दादा के पिढ़ी के और से चलते आ रहा है जब भी हमारे यहां के किसी का मृत्ति होता है उनका संवान पुर्वक मत बनाया जाता है अब मत के उपर में जो हमारे जो बेटी माई लोग रहते हैं जो हमारी बहन होती है हमारी बुवाएं होती है वो लोग उस मृतक के याददास्त में एक प्रतिक चिन्न रखते हैं जैसे वो कुछ भी हो सकता है जैसे गोला हो या पिर बैल गाड़ी हो या तो पिर आपका मोटर कार वगर हो इस टैप से क्योंकि इसके रखने के पीछे ये कारण रहता है कि मृतक के ऊपर बेटी माँ जो की दूसरे घर की रहती है उनका भी एकास्ता उनके साथ जुड़ा रहता है कि हम भी इसको मानने लगते हैं इस प्रकार का उनका एक सोच रहता है और इसी सोच के बदलत उल्लुक ये काम पुरातन संस्कृति को अभी तक वर्तमान काल तक चलाते आ रहे हैं और इसमें दूसरे तरफ से अपन देखें तो एक वेग्यानिक दृष्ट कोण भी है कि लोगों का मिलन भी हो जाता है और जुड़ा भी हो जाता है और बेटी माई लोग का जो हक रहता है वो चीज इसम को मिलता है दरसल धंतरी जिले का नगरी सिहावा इलाका वनांचल छेत्र है आदिवासी वहुल्य होने के कारण यह सद्यों पुरानी परंपरा अभी कायम है यहां के गोड समाज में माता पिता अत्वा पडिवार के शादी सुदा सदस्य की मृत्य होने के बाद उसके अंत आम तोर पर पुरुशों के मट पर बैल गारी, घोडा, हाथी, भाला पकड़े दर्वान, जीप, कार, मोटर साइकल और स्कूटर की आकरिती बनाई जाती है वही महिला मट में कलश बनाने की परमपरा है और ये परमपरा अब दिगर समाज के लोग भी अपनाने लगे है उसे एक परमपरा रही है, सदियों से उनकी परमपरा चली आ रही है कि ओ अपने घर के सियान, भुजूर वे युवा, जिस रूप में अपने जिन्दगी की पूरी जीवन सही जीते है और उनकी मुलित्य होने के पाद उसकी जब मट इस्थापनक की जाती है, तो उस मट में मोटर, कार, बस की अक्रिती का उनका प्रतिक चिन्द बनाये जाता है और उस प्रतिक चिन पे प्रतेक तीस तेवहार में या च्छेप्री तेवहारों में बराबर उस मठ में जाकर करके अपने आस्था का दीप प्रजावलित करते हैं इन आदिवासियों का मठ में कलाकृती बनाने की परंपरा सदियों से चलिया रही है और इस दोर के पीड़ी भी अपने पुर्वजो द्वारा बनाए गए परंपरा को संजो कर रखने का भरोसा दिला रहे हैं वाकई में आदिवासियों की रीती रिवाज और परंपरा जो सदियों से चलिया रही है उसमें आज भी तनिक भी बदलाव नहीं देखने को मिल रहा है जो कि अपने आप में अनूठा और काबिले तारीफ है धंतरी से जैलाल प्रजापती ETV भारत छत्तिसकर